आज हम बात करने वाले हैं BPCL के स्टॉक को लेकर तो देखे BPCL के अंदर मैं सबसे पहले तो आपको बताना चाहूंगा कि एक breakout हुआ था downside की side जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा अगर आप long term इसका trend देखते हो तो यहाँ से यह support लेकर चल रहा था उपर और यह breakout हुआ था तो अगर यह breakout हुआ था तो इस हिसाब से जो इसका target बनता था downside वो बनता है 300 रुपीज ठीक है तो जाने कि कहीं न कहीं यह stock 300 रुपीज तक आना चाहिए लेकिन अभी तक यह आया नहीं है कोई issue नहीं है यहाँ पे seller जो थे वो trap हो गए थे और यह stock 324 से reverse होकर उपर की side चला गया जिसने की मेरे खाल से 420 रुपीज upside इसने लगा दिया ठीक है जाने कि लगाना था 300 बट उल्टा इसने seller का यहाँ पे SL जो है वो hit करने की कोशिश कर दी और वो हो चुका है क्योंकि यहाँ पे seller ने shot किया होगा बड़ उसके बजाए उल्टा यहाँ पे 420 रुपीज का target उपर side का लग गया तो यहाँ पे कौन trap हुआ seller trap हो चुके है अब अगर देखा जाए तो यह stock उपर से reverse की तरफ नीचे आ रहा है तो काफी सारे लोगों ने उपर के level पे 400 पे जिनोंने buying की होगी कही ना कहीं अब वो trap हो चुके है और उनका जो अब stop loss होना चाहिए या फिर उनको कैसा इसके अंदर खेलना चाहिए वो चीज़ आपको मैं वहाँ पे बताने वाला हूँ तो देखिए सबसे पहले तो आपको बता दू कि BPCL के अंदर एक range है ठीक है यहाँ पे 2 zones है पहला zone है 400 से लेके 369 क बीच में अगर आप मुझे पूछो कि यह December में हमें इसके अंदर कितनी range देखने को मिल सकती है कितना upside जा सकता है कितना downside जा सकता है तो guys यहाँ पे मैं आपको बता दू कि December के अंदर जो इसकी maximum down range है वो है 350 रुपीज इसके नीचे यह stock नहीं जाना चाहिए मेरे technical के चीजे मैंने देखी है वो सारी चीजे मैं आपके सब discuss करूँगा ठीक है तो downside जो मैं मानता हूँ BPCL के अंदर वो है 350 रुपीज और upside अगर आप मुझ से पूछो तो वो है 400 रुपीज ठीक है तो यह 50 point की range है जो BPCL के अंदर आपको देखने को मिल सकती है अब बात करते ह यहां पर बाइंग कहां initiate करें selling कहां initiate करें तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो कहीं न कहीं BPCL के अंदर एक यह एक zone है triangle pattern है जो आपको देखने को मिल रहा है इस level ठीक है तो जब तक यह triangle pattern break नहीं होता हम लोगों को तो बाइंग नहीं करनी चाहिए ठीक है या तो यह अ लेकिन आज आए तो बड़ी अच्छी बात है लेकिन अब बात करते हैं जिन्नों ने यहां पर बाइंग की है वो क्या करें तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको यह चीज़ बताना चाहूंगा कि इसके अंदर अगर किसी को बाइंग करनी है हाल फिलाल इस level पे तो सबस यहां पर 350 रुपीज का ले सकते हैं लेकिन यह जो 350 रुपीज का आपको SL लेना है वो किस तरह से लेना है यह आपको SL लेना है कि यह 350 रुपीज के नीचे अगर दो red candle close दे देता है तो आपको यहां पर exit कर देना चाहिए BPCL में से ठीक है मैं आपको फिर से बता दू जैस को रखना चाहते हो तो फिर मैं आपको बोलना चाहूंगा आप इसके अंदर और भी बाइंग कर सकते हैं 350 के नीचे ठीक है और maximum जो आपको big stop loss रखना है long term के basis पे वो यह वाला price रखना है मतलब आप इसके अंदर maximum जो big stop loss रख सकते हो वो 325 रुपीज का यहां पर रख सकत है पहला जो stop loss अभी मैंने आपको बोला वो है 350 रुपीज याद रखे का दो candles red close होनी चाहिए इसके नीचे तभी आपका sell hit होगा अदरवाइस नहीं और मेरे को लगता नहीं है कि यह हो पाएगा इसलिए मैंने आपको 350 suggest किया है अब बात आती है यहां पे कि मैं 370 रुपी आपका जो है एक strong support के तोर पे काम करेगा तो अगर कोई 350 के पास buying करता है तो वो maximum अपना जो SL है वो 325 रुपीज का लेगा upside target हमारा वहीं रहेगा 400 रुपीज या फिर 390 रुपीज के करीब करीब ठीक है यह बात ध्यान रखेगा अब मैं आपको कुछ important चीजें बताना च अमज लीजेगा दिखे BPCL के अंदर अगर आप 90 दिनों का VWAP प्राइस देखते हो तो वो near around 377 रुपीज बनता है जो कि मैंने XLC के data download notice करके रखा हुआ है अगर आप मुझे पूछो यहाँ पे 21 दिनों का कितना average price बनता है तो वो बनता है 380 रुपीज VWAP price 13 दिनों की average के हिसाब से 377.60 है तो जानी कि इस stock में 380 से 70 के बीच में एक अच्छी buying आपको देखने को यहाँ पे मिल सकती है यह बात ध्यान रखेगा जानी कि कुछ दिनों के अंदर यह stock आपको reversal यहीं से एक देने को त्यार हो रहा है ऐसा मेरा मानना है कि आपको कह नहीं नहीं अभी 37 से एक reversal जो है वो upside का देखने को मिल सकता है ठीक है तो यह बात थोड़ी सी द्यान रखेगा इसी के साथ मैं आपको कुछ और data points यहाँ पर बताना चाहूंगा अगर आप BPCL की option chain देखते हैं तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा highest open interest और traded contract जो अभी चल रहा है वो 400 रुपीस है तो जानि कि 400 की जो call है वहाँ पे most active call writer बैठे हुए है तो 400 के ऊपर जाना थोड़ा सा मुश्किल है जैसा कि मैंने आपको technical business पे बता दिया वहीं दूसी तरफ अगर आप put side मुझे पूछते हो तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा highest open interest आपको 350 पे ही मिल रह है तो यह बात थोड़ी सी द्यान रखेगा अब बात करते हैं यहाँ पे थोड़ी सी delivery data की तो यहाँ पे अगर आप stock का price देखोगे तो वो down की side जा रहा है बट कहीं न कहीं हमारा जो turnover है traded quantity है वो decrease होती जा रही है यह बात थोड़ी से आप द्यान में रखेगा पिछले 8-5 13 दिनों की अगर आप देखते हैं ठीक है तो यह delivery decrease हो रही है लेकिन यहाँ पे अगर आप delivery percentage देखोगे तो वो increase हो रही है big player की activity देखोगे तो वो भी increase हो रही है तो कहीं न कहीं यहाँ पे एक buying जो है वो चल रही है इस level पे यह बात ध्यान रखेगा तो आपको upside यहाँ प अगर यह consolidation करना शुरू कर देता है और delivery percentage कम हो जाती है तो इसका मतलब यहाँ पे buying होना शुरू हो जाएगी तो हमेशा अब आप एक की बात याद रखे कि 350 जो है वो इस month इसके लिए strong support होगी यह बाध्यान रखेगा और upside 400 एक resistant zone होगा buying initiate करनी है तो 370 रुपीज के करीब करीबा buying कर सकते हो 370 से लेके 360 के बीच में एक अच्छा आपके लिए मोका होगा इसको buy करने का लेकिन मेरे को लगता नहीं है कि यह 370 के नीचे आपको जादा trade होता हुआ दिखेगा तो मैं सबको यही suggestion देना चाहूँगा जो मेरा technical कहता है मेरा experience कहता है कि इसके अंदर हम 325 रुपीज का SL अगर कोई लेना चाहता है तो ले सकता है लेकिन मेरे हिसाब से आपको जो एक strong SL यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो आप अभी अगर इस trendline के हिसाब से चलते हो तो आपको 340 के नीचे stop plus नहीं रखना चाहिए आप maximum यहाँ पे 340 रुपीज का SL जो है वो लेकर चलिए क्योंकि मेरे हिसाब से अगर यह 340 के नीचे गया तो फिर यह आपको 300 तक के target यहाँ पे देने की कोशिश कर सकता है तो आप एक short run या फिर अगर swing trade खेलना चाहते है तो 340 का एक strong resistance है इसके लिए वो आप support zone है तो 340 रुपीज आप support लेके चलिए buying initiate करनी है त तो 370 से 360 के बीच में आप जितना buy करना चाहे कर सकते हैं 340 का SL रखिए upside आप यहीं वाला target जो है 400 रुपीज तक का लेके चल सकते हैं इससे जादा आपको जो target है वो नहीं मिलने वाला है अभी के लिए हाँ जब भी यह trend line तूट जाएगी जैसे कि मैंने आपको कहा 18 January तक तो जैसे ही दोस्तों आपको यह trend line जो है 400 के मतलब यह वाला level जब भी तूटने को मिलेगा मैं आपको update कर दूँगा तो आपको बड़ी तेजी के साथ एक moment 400 की देगा और अगर 400 के उपर निकला तो फिर यह बड़ी तेजी के साथ आपको 480 के target दे सकता है क्योंकि इसके जादा आपको resistance यहाँ पर देखने को मिलेगा 440 के पास तो 400 के ऊपर आप 440 का target लेके चलिए और उसके बाद 480 का target जाने कि 40-40 point ही आपको यहाँ पर देखने को यहाँ पर मिल रहे है और downside भी वहीं चीज हमें range जो है वो देखने को मिल रही है तो अभी के लिए आप 340 का यहाँ पर बताई है मैं किसी को राय किसी को सला यह नहीं बोलूगा कि आप buy कीजिए है कीजिए मैं आपको यहीं बोलना चाहूँगा आप एक बार अपने financial advisor से ज़रूर राय लेजी लिए अपने risk को manage करने के लिए क्योंकि यहाँ पर risk जो है वो आपका मैं नहीं ले सकता वो आपके financial advisor की राय से ही चलेगा तो सोचकर समझकर invest कीजेगा risk